दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पश्चिम बंगाल के चुनावी दंगल में हिंसा अब तेज हो गई है। आज बीजेपी नेता और बिहार सरकार में मंत्री शाहनवाज हुसैन की चुनावी रैली में जमकर पथराव हुआ। शाहनवाज उस दौरान हावड़ा में एक चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे जब उनकी रैली में पत्थरबाजी होने लगी। बीजेपी का आरोप है कि तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने ही यह पत्थरबाजी की है। अब इस मसले पर टीएमसी और बीजेपी में आर पार की लड़ाई गर्मा गई है। मुंबई में पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह की चिट्ठी के बाद अब एक और चिट्ठी सामने आई है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए की हिरासत में बंद मुंबई पुलिस के सस्पेंडेड एपीआई सचिन वाजे के वकील ने आज मीडिया में एक चिट्ठी जारी की है, जिसमें सचिन वाजे ने महाराष्ट्र के कई नेताओं पर सनसनीखेज आरोप लगाए हैं। कथित चिट्ठी में सचिन वाजे ने लिखा है कि पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने उसे नौकरी पर वापस रखने के बदले दो करोड़ रुपए मांगे थे। सचिन वाजे ने लिखा है कि शरद पवार मेरी रिपोस्टिंग नहीं चाहते थे, लेकिन देशमुख ने कहा कि मैं शरद पवार को मना लूंगा। चिट्ठी में वाजे ने आगे लिखा है कि मैं कहा कि मैं अभी पैसे नहीं दे सकता। इस पर अनिल देशमुख ने कहा कोई बात नहीं। फिलहाल सचिन वाजे की इस कथित चिट्ठी से देशमुख की मुश्किलें और भी बढ़ गई हैं। महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना को लेकर राजनीति गर्मा गई है। बीजेपी जहां सरकार के इंतजामों पर सवाल उठा रही है, वहीं मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने बढ़ते कोरोना के लिए उत्तर भारतीयों को जिम्मेदार ठहराया है। उत्तर भारतीयों के खिलाफ अक्सर जहर उगलने वाले राज ठाकरे को लगता है कि महाराष्ट्र में पर प्रांतियों के आने के कारण ही कोरोना बढ़ रहा है, इसलिए उत्तर भारत से आने वाली ट्रेनों को रोकना चाहिए। इस पर नाराज उत्तर भारतीय समाज ने राज ठाकरे के इस बयान को राजनीति चमकाने का जरिया बताते हुए निषेध किया है। महाराष्ट्र में दूसरे लॉकडाउन का विरोध होने लगा है। इसे लेकर कई शहरों में आंदोलन तेज हो गए हैं। कल नागपुर के व्यापारियों ने आंदोलन किया और सड़क पर उतरकर लॉकडाउन का विरोध किया। आज naviMumbई में भी इसे लेकर आंदोलन हुआ। व्यापारियों का कहना है कि बीते आठ महीनों के लॉकडाउन से उनका कारोबार चौपट हो गया है। अब जब जीने के लिए रोजी रोटी चलने लगी थी तब दोबारा लॉकडाउन लगाकर सरकार सबको भूखों मारना चाहती है। बता दें कि महाराष्ट्र की उद्धव सरकार ने छह अप्रैल से तीस अप्रैल तक आंशिक लॉकडाउन लगाया है, जबकि शनिवार और रविवार को संपूर्ण लॉकडाउन लगाया गया है। देश के प्रमुख उद्यमी मुकेश अंबानी एशिया के सबसे अमीर शख्स बन गए हैं। फोर्ब्स पत्रिका ने रिलायंस इंडस्ट्रीज के प्रमुख मुकेश अंबानी को भारत ही नहीं बल्कि एशिया का सबसे अमीर शख्स घोषित किया है। उन्होंने चीन की कंपनी अलीबाबा के जैक मा को पीछे छोड़ते हुए अब मुकाम हासिल किया है। मुकेश अंबानी छह हजार दो सौ तिहत्तर करोड़ की संपत्ति के साथ दुनिया के दसवें सबसे अमीर इंसान बन गए हैं। मुकेश अंबानी ने दूरसंचार क्षेत्र में जियो जैसा उत्पाद पेश कर क्रांति कर दी है। सबसे अमीर भारतीयों में दूसरे नंबर पर गौतम अडानी और तीसरे नंबर पर शिव नादर का नाम शामिल है।
एंटीलिया केस की जांच कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने आज पूर्व पुलिसकर्मी और एनकाउंटर स्पेशलिस्ट प्रदीप शर्मा से घंटों तक पूछताछ की। प्रदीप शर्मा एपीआई सचिन वाजे के सीनियर रह चुके हैं। गौरतलब है कि सबसे पहले एंटीलिया केस की जांच एटीएस कर रही थी। एटीएस ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि मनसुख हिरेन ने अंधेरी ईस्ट से अपना अंतिम कॉल किया था और उसका मोबाइल स्विच ऑफ हो गया था। प्रदीप शर्मा अंधेरी ईस्ट में ही रहते हैं। इस वजह से प्रदीप शर्मा एटीएस और एनआईए के शक के घेरे में आ गए। सचिन वाजे की तरह प्रदीप शर्मा भी शिवसेना से जुड़े रहे हैं। महाराष्ट्र में बेकाबू हो रहे कोरोना वायरस की रफ्तार से हर कोई परेशान है। इस बीच कोरोना वैक्सीन की कमी को लेकर नई टेंशन पैदा हो गई है। फिलहाल महाराष्ट्र में सिर्फ तीन दिन का वैक्सीन स्टॉक ही बचा है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजेश टोपे ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा है कि अभी महाराष्ट्र में चौदह लाख वैक्सीन की डोज उपलब्ध है, जबकि हमने हर हफ्ते 40 लाख वैक्सीन डोज केंद्र सरकार से देने की मांग की है। मंत्री के अनुसार कई वैक्सीनेशन केंद्रों पर उचित मात्रा में वैक्सीन डोज उपलब्ध नहीं है, इसलिए लोगों को वापस भेजना पड़ रहा है। दरअसल महाराष्ट्र में अब तक पचासी लाख लोगों को कोरोना वैक्सीन लग चुकी है। हर दिन औसतन चार लाख से अधिक डोज लगाई जा रही है। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने राज्य में लॉकडाउन के फैसले पर उद्धव सरकार से पुनर्विचार करने की अपील की है। फडणवीस ने सीएम उद्धव ठाकरे को खत लिखकर अनुरोध किया है कि वे समाज के सभी तबकों के साथ चर्चा करने के बाद लॉकडाउन लगाएं ताकि आम लोगों का जीवन प्रभावित न होने पाए। दरअसल इससे पहले जब उद्धव सरकार ने नाइट कर्फ्यू और वीकेंड लॉकडाउन का फैसला किया था, तब बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस और राज ठाकरे ने फैसले का समर्थन किया था। महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार ने पूर्व मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ सीबीआई जांच के बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। बॉम्बे हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सरकार ने याचिका दायर कर राहत देने की अपील की है। दरअसल मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह ने अनिल देशमुख पर 100 करोड़ की वसूली कराने के आरोप लगाए थे, जिस पर अदालत ने सीबीआई जांच का आदेश दिया है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद अनिल देशमुख ने सोमवार को अपना इस्तीफा दे दिया था। मराठी फिल्मों की एक प्रोड्यूसर स्वप्ना पाटकर ने शिवसेना नेता संजय राउत पर संगीन आरोप लगाते हुए प्रधानमंत्री मोदी से न्याय की अपील की है। स्वप्ना के मुताबिक संजय राउत पिछले आठ सालों से न सिर्फ उन्हें गालियां दे रहे हैं, बल्कि उसके परिवार और परिचितों को भी प्रताड़ित कर रहे हैं। इस पर फिल्म अभिनेत्री कंगना ने भी हमला बोल दिया है। कंगना रनौत ने कहा कि एक बार फिर वह सही साबित हुई हैं। दुनिया मेरे खिलाफ गैंग बना ले, लेकिन मैं कभी अपने शब्दों से पीछे नहीं हटती। फिलहाल स्वप्ना को कंगना का सपोर्ट मिल गया है। स्वप्ना को उम्मीद है कि प्रधानमंत्री से गुहार लगाने पर न्याय जरूर मिलेगा।
naviMumbई में दूसरे लॉकडाउन को लेकर झोपड़पट्टी इलाकों में विरोध शुरू हो गया है। पूर्व महापौर सुधाकर सोनावणे ने मनपा आयुक्त को चिट्ठी लिखकर स्लम इलाकों की छोटी दुकानों को खुले रखने की अपील की है। सुधाकर सोनावणे का कहना है कि कोरोना को लेकर स्लम इलाकों में व्यापक सावधानी बरती जा रही है, इसलिए वहां संक्रमण जीरो है। ऐसे में नाई, मोची या स्त्री जैसी छोटी दुकानों को खोले रखने में हर्ज नहीं है। ऐसी छोटी दुकानें जीने और रोजी रोटी का जरिया हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि लॉकडाउन लगाने से पहले सरकार को ऐसे लोगों की रोजी रोटी का इंतजाम करना चाहिए। आज के बुलेटिन Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन देखते रहिए खबरों का नया अड्डा tv1india। नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।